Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपकी अपनी इंग्लिश एडुकेटर, और आज मैं स्टार्ट करने वाली हूँ class 12 की जो आपकी इलेक्टिव बुक है जिसका नाम है kaleidoscope, उसका चैप्टर नंबर 5 जिसका नाम है one centimetre. और आज कवर करूँगी मैं इसका पार्ट 2। ये जो चैप्टर है मैंने 3 पार्ट्स में डिवाइड कर, करके रखा हुआ है, that is part 1, 2 and 3। अगर आपने मेरे पार्ट 1 का Video नहीं देखा है तो जल्दी से जाइए और देख के आइए, सो that आप रिलेट कर पाए मेरे पार्ट 2 के Video से। So let's begin with our part 2। अब जब हमने पार्ट 1 कंप्लीट किया था तो हमने यहाँ पर कंप्लीट किया था कि टाओ यिंग कहती है कि हम अभी मंदिर के गेट के अंदर भी नहीं गए थे, मैं और मेरा बेटा जियाओ ये हम दोनों बहुत, अ, अच्छा फील कर रहे थे, पॉजिटिव फील कर रहे थे, क्योंकि मंदिर का ऑरा, टेम्पल का ऐसा ऑरा एनवायरनमेंट होता ही है। और जैसे ही बड़ा सा गेट देखा जिस पे गोल्डन कलर का, अ, पेंट किया हुआ था, जो छोटा बच्चा है जियाओ ये वो दौड़ते हुए उसकी तरफ गया। क्यों? क्योंकि वो बहुत एक्साइटेड था और शायद आज से पहले उसने कभी भी ऐसा कोई मंदिर नहीं गया। अब उसके बाद से हम यहाँ पर कंटिन्यू करते हैं। Tao Ying suddenly feels a little sad. Is the mere attraction of a temple enough for Xiao Ye to abandon his mother? अब जैसे ही बच्चा मंदिर के दरवाजे की तरफ भागते हुए जाता है खुशी में, एक्साइटेड में, एक्साइटमेंट में, तो टाओ यिंग सडनली बहुत सैड, बहुत दुखी फील करती है। सोचती है कि क्या सिर्फ एक टेम्पल और इतना टेम्पल की चकाचौंध, अ, इतनी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है मेरे बेटे जियाओ ये के लिए कि वो अपनी मदर को अबैंडन करके भाग गया, यानी लीव छोड़ के भाग गया। अब छोटा बच्चा है भाई, घूमने फिरने आया, बच्चे तो करते ही हैं, बट उसकी मम्मा ऐसा फील कर रही है। But almost immediately she banishes the thought, hasn't she brought her son here today to make him happy? तो बैनिशेस का मतलब होता है रिमूव, हटा देना दिमाग से। और फिर उसी सेकंड इमीडिएटली वो अपने दिमाग से इस थॉट को हटा देती है और सोचती है कि क्या वो अपने बेटे को यहाँ खुश करने के लिए नहीं लाई है। भाई अगर बच्चा खुश हो रहा है तो वो खुश करने के लिए भी तो अपने बच्चे को लाई है ना, तो ऐसे नेगेटिव थॉट्स मैं क्यों अपने दिमाग में लाऊं। तो फिर वो इस थॉट को अपने दिमाग से हटा देती है। The guard at the gate is a young man dressed in a red top and a black trousers. Tao Ying feels somehow that he ought to have been in yellow. This uniform makes him look somewhat like a waiter. अब जैसे ही मंदिर के दरवाजे पे गए तो वहाँ पे एक गार्ड खड़ा है। अब जो गार्ड है वो यंग मैन है, यानी जवान आदमी है। अब यहाँ यंग मैन जो वर्ड है इस पे मैं 2 स्टार लगा देती हूँ क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा दूर तक चैप्टर में ये वर्ड का जिक्र होगा। यंग मैन मतलब जवान इंसान जिसकी अभी तक शादी नहीं हुई है, ओके। तो जो गेट पे गार्ड खड़ा है वो भी यंग मैन है और उसने रेड कलर का ऊपर से टॉप यानी शर्ट पहनी है और नीचे से ब्लैक कलर के ट्राउजर्स पहने। टाओ यिंग जब उसको देखती तो सोचती है कि ही ऑट टू हैव, ऑट मतलब शुड हैव, उसको रेड ना पहनकर कुछ येलो पहनना चाहिए, क्योंकि रेड टॉप और ब्लैक ट्राउजर्स में वो कुछ क्या लग रहा है, वेटर जैसा लग रहा है। तो ऐसा टाओ यिंग सोचती है। Xiao Ye knows exactly what he has to do. अब जो जियाओ ये बच्चा है उसको एग्जैक्टली पता है कि अब उसको क्या करना है, यानी कि अब उसको पता है कि उसको जाकर के टिकट दिखानी है। बहुत समझदार बच्चा है, गार्ड को टिकट दिखानी है। Moving amongst the crowd he seems like a tiny drop of water in the current of a large river. और वो क्राउड में से घुसते हुए बिल्कुल ऐसा लग रहा था एक बड़े से लार्ज रिवर में से, बड़ी सी नदी में एक छोटा सा बूंद है। कौन? जियाओ ये, क्योंकि छोटा बच्चा इतनी सारी भीड़ में टिकट दिखाने ले जा रहा है। The young man takes the ticket from his mouth, plucking a leaf from a spring branch. अब स्प्रिंग ब्रांच क्या होती है? इस तरीके की जो टहनी होती है जिसमें पत्तियां लगी रहती हैं, इसे स्प्रिंग ब्रांच कहते हैं। तो ये जो यंग मैन है, ये जो गार्ड है, इसने जो जियाओ ये था उसने मुंह में ऐसे फंसा के रखी हुई थी अपनी टिकट, तो उसने इसके मुंह से ऐसे टिकट निकाली जैसे इस, इस टहनी में से कोई लीफ, कोई पत्ती को प्लक करा है, यानी किसी पत्ती को तोड़ा है। Okay, Tao Ying's gaze softly envelopes her son, a strand of silk unwinding towards him, following his every gesture. Gaze का मतलब क्या होता है? लुक, यानी नज़र। अब टाओ यिंग अपने बेटे के हर जेस्चर को, हर हाव भाव को देख रही कि कैसे उसका बच्चा टिकट दिखा रहा है, कैसे खुश हो रहा है, कैसे भीड़ में से जा रहा है, उसको अच्छा लग रहा है। और ऐसा लग रहा है कि उसने अपनी नज़र से, अपने प्यार से अपने बच्चे को एनवेलप कर दिया, यानी अपनी ममता से, अपने मदरहुड से अपने बच्चे को पूरा घेर लिया है। और ऐसा लग रहा है कि वो एक सिल्क की स्ट्रैंड की तरह इधर उधर उड़ रहा है, कभी इधर कभी उधर कभी इधर, और उसकी माँ उसके हर एक हाव भाव को देख रही है, यानी अपने बच्चे को देख के खुश हो रही है। Ticket, the youth in red bars her way with one arm, his voice as pithy as if he was spitting out a date stone. अब डेट स्टोन क्या होता है? डेट का मतलब होता है खजूर, और खजूर में से निकलने वाले जो ये सीड्स होते हैं उसे हम स्टोन कहते हैं, डेट स्टोन। ओके, अब पिथी का मतलब क्या होता है? पिथी का मतलब होता है फोर्सफुल, कोई किसी चीज़ पर दबाव डालना है ना, जोर डालना। तो अब जैसे ही ताओ यिंग से गार्ड ने टिकट ले ली, अब अंदर कौन जा रही थी? अंदर उसकी सॉरी जियाओ ये जो बेटा है उसके मुंह से टिकट ले ली थी, ले ली थी गार्ड ने। अब पीछे पीछे कौन जा रही है? उसकी माँ टाओ यिंग। तो जो यूथ था, जो जो यंग जवान नौजवान था वहाँ पे गार्ड, उसने क्या किया, वन आर्म, एक बाह से ऐसे उसका रास्ता रोक दिया और बोल दिया टिकट, अरे भाई तुम टिकट तो दो। और उसने ऐसे इतनी कठोरता से बोला, मतलब ऐसा लग रहा था कि वो अपने मुंह से शब्द नहीं बल्कि अपने मुंह से डेट स्टोन्स निकाल रहे हैं, यानी बहुत कठोर शब्द निकाल रहे हैं।
Tao Ying points at her son with infinite tenderness. She feels that everybody should see how lovely he is. तो टाओ यिंग ने क्या किया, ऐसे इशारा किया अपने बेटे की तरफ कि मेरे बेटे के पास टिकट है, और वो चाहती है कि मेरे बेटे को सब बहुत टेंडरनेस यानी सब बहुत केयर से देखें और सब देखें कि इसका बच्चा कितना प्यारा है, कितना लवली है, जो दूसरी भीड़ खड़ी है। अब टिकट गार्ड ने किससे ली थी? एक टिकट बेटे से, यस, तो यानी बेटा ही अंदर जा सकता है। अब गार्ड यहाँ पे मांग रहा है टाओ यिंग की टिकट, जियाओ ये की टिकट उसने ले ली बच्चे की, अब माँ की टिकट बची है। I am asking for your ticket. The red youth does not budge. Budge का मतलब होता है मूव। अब ये जो यूथ था, ये नौजवान था, ये बज, ये हिला तक नहीं और कहता है मैं तुम्हारी टिकट के बारे में पूछ रहा हूँ, वो टिकट तो मैंने जियाओ ये यानी बच्चे के लिए, तुम्हारी टिकट कहाँ है? आप अगर इस तरीके से पिक्चर में देखें तो पिक्चर में भी ऐसा है कि ये नौजवान खड़ा हुआ है, यंग इंसान, और उसकी माँ इस तरीके से इशारा, इशारा करती है कि बच्चे के पास टिकट है, लेकिन वो बहुत गुस्से से बोलता है कि I am asking for your ticket. Didn't the child just give it to you? Tao Ying's voice is peaceful. अब टाओ यिंग बड़ी पीसफुली, बड़े आराम से बोलती है कि अभी अभी तो आपको बच्चे ने दी ticket. This boy is too young, years away from being a father she thinks. अब टाओ यिंग सोचती कि ये बॉय यानी ये जो यूथ जो गार्ड बना हुआ है ये अभी बहुत यंग है, यानी अभी इसकी शादी नहीं हुई है और अभी शायद ये फादर नहीं बना, यानी इसका कोई बच्चा नहीं है, तभी इसको शायद पता नहीं है कि बच्चे के सामने या बच्चों से किस तरीके से बात करते हैं, तभी वो शायद इस तरीके से रूडली मेरे बच्चे के सामने मुझसे ऐसे बात कर रहा है। Tao Ying is not working today and is in a really good mood. She is happy to be patient. अब भले ही ये गार्ड थोड़ा एरोगेंट तरीके से बात कर रहा है टाओ यिंग से, लेकिन टाओ यिंग क्या है, आज छुट्टी लेके आई ऑफिस से, बहुत अच्छे मूड में, और वो खुश है पेशेंट रह के, यानी उसने जो पेशेंस, जो ये सब्र रखा हुआ है, आराम से बात कर रही है, वो इस, इस अपने इस बिहेवियर से खुश है, उसको लड़ना नहीं है। That was his ticket, now I need to see yours. The youth remains unmoved. जो यूथ था वो बिना हिले बोलता है कि ये जो मैंने अभी टिकट ली वो बच्चे की थी, अब मुझे तुम्हारी टिकट चाहिए। Tao Ying has to pause for a moment before it sinks in. There are two of them and they need a ticket each. अब टाओ यिंग एक सेकंड के लिए पॉज लेती है, रुकती है, सोचती है कि हाँ यार ये बात तो सही बोल रहा है, क्योंकि एकदम उसको झटका लगा कि हाँ अगर बच्चा गया और मैं गई हूँ, दो लोग हैं तो दो टिकट लगेगी ना, एक टिकट कैसे लगेगी। I thought that children were exempt. She is confused. तो वो बोलती है गार्ड से, मुझे लगा कि बच्चों को छूट मिली हुई है, छोटे बच्चों की टिकट नहीं मिलती, एग्जेम्प्ट है यानी Here free from paying for the ticket, की उनको टिकट के लिए पे नहीं करना। अब बड़ी कंफ्यूज हो गई टाओ यिंग की, यार बच्चों की तो टिकट नहीं लगती। Mama hurry up, Xiao Ye shouts to her from inside the doors. अब क्योंकि गार्ड ने जियाओ ये के मुंह से टिकट ले ली थी तो वो अंदर डोर के अंदर यानी मंदिर के दरवाजे के अंदर जा चुका था। ओके, तो वो अंदर से शाउट करता है बाहर खड़ी हुई अपनी माँ को कि मम्मा जल्दी आओ और हरी अप, जल्दी करो, अंदर आ जाओ। Mama is coming, Tao Ying shouts back. A crowd is beginning to gather, so many fishes swarming towards a bright light. तो वो भी बाहर से शाउट करती है, अंदर बोलती है कि ममा इज कमिंग, कि रुक जाओ बेटा, ममा आ रही है। अब वहाँ पे बहुत सारी भीड़ खड़ी हुई है मंदिर के दरवाजे पे, गार्ड और टाओ यिंग के बीच में ऐसी बहसबाजी चल रही है। और जैसे एक ब्राइट लाइट, एक चमकती हुई लाइट अगर आप पानी में डालो तो सारी मछलियाँ झूमते हुए उस लाइट पे आ जाती है, वैसा ही लग रहा था कि सारी मछलियाँ ये तमाशा देखने के लिए, यानी गार्ड और टाओ यिंग के बीच की बहस सुनने के लिए बिल्कुल वहाँ पे जमा हो गई, इकट्ठा खड़ी हो गई। Tao Ying starts to panic. She wants this fracas to end. Her child is waiting for her. अब वर्ड क्या लिखा है? F R A C A S. आप बोलेंगे फ्रैकस है, लेकिन ये जो एस है वो साइलेंट है, तो इसलिए फ्रैका। फ्रैका का मतलब होता है नॉइजी आर्ग्यूमेंट, यानी बहसबाजी, आवाज़, आर्ग्यूमेंट हो रहे हैं बहुत। तो अब टाओ यिंग पैनिक होना स्टार्ट हो जाती है, घबराना स्टार्ट हो जाती है। वो चाहती है कि भाई ये सब जो आर्ग्यूमेंट है, बहसबाजी है, ये जल्दी ख़त्म हो। क्यों? क्योंकि उसका बच्चा अंदर उसके लिए वेट कर रहा है। Who told you he doesn't need a ticket? The guard tilts his head. The more onlookers, the better. Guard बड़े गुस्से में कहता है किसने बोला तुमसे कि बच्चे की टिकट नहीं लगेगी? और गार्ड क्या है, अपनी गर्दन को थोड़ी टिल्ट करता है ना, थोड़ी इस तरीके से हिलाता है और सोचता है कि जितने ऑनलुकर्स हैं, जितने लोग देख रहे हैं, भीड़ का तमाशा ले रहे हैं, मज़ा आ रहा है, उतना ही ज़्यादा अच्छा मज़ा है। तो जानबूझ के थोड़ी अपनी आवाज़ बढ़ा देता है guard. It says so on the back of the ticket. Tao Ying बोलती है टिकट के पीछे ऐसा ही लिखा है कि छोटे बच्चों की टिकट नहीं लगेगी। Exactly what does it say? The boy is obviously not a professional. तो वो बोलता है exactly what does it say? तो वो बोलता है अच्छा तो ज़रा बताओ क्या लिखा है टिकट के पीछे। अब वो जिस तरीके से गंदी तरीके से बात कर रहा था टाओ यिंग से, तो टाओ यिंग सोचती कि जो बॉय है, यंग गार्ड है, ये कोई प्रोफेशनल गार्ड नहीं है, तभी वो इतनी बदतमीजी से मुझसे बात कर रहे हैं। It says that children under 110 centimeters do not have to pay. Tao Ying is full of confidence. She moves to pick up one of the tickets from a box next to the guard and reads out what is printed on the back for all to hear. अब टाओ यिंग कहती है कि ऐसा लिखा हुआ है टिकट के पीछे कि जो बच्चे 110 Centimetre से छोटे हैं उनको टिकट के लिए पे करने की कोई ज़रूरत नहीं है, और ये बात वो बड़े कॉन्फिडेंस से बोलती है। फिर गार्ड के पास में एक बॉक्स रखा था जिसमें टिकटें पड़ी हुई थी बहुत सारी, जो वो साइड रख देते हैं। वो खुद चली जाती है वहाँ से टिकट उठा लेती है और उसके पीछे से इस बात को ज़ोर से पढ़ती है ताकि सब आसपास की भीड़ उसकी बात को सुने।
Stop right there, the youth has turned nasty. Nasty का मतलब क्या होता है? अनकाइंड, अनप्लेजेंट। अब जैसे ही वो टिकट उठा के पढ़ती है बिना गार्ड की परमिशन से उसके बॉक्स में से, वो गुस्से में आ जाता है, बोलता है स्टॉप राइट देयर, कि बिल्कुल वहीं की वहीं रुक जाओ। बहुत गुस्से में आ गया guard. Tao Ying realizes she should not have touched the box and quickly withdraws her hand. अब सडनली टाओ यिंग रियलाइज करती कि यार शिट, मैंने तो उसका बिना इसकी परमिशन से उसके बॉक्स को टच कर लिया, तो उसने उसी वक्त इमिडिएटली अपना हाथ विड्रॉ कर लिया, यानी पीछे ले लिया। So you are familiar with the rules and regulations, are you? Now the young man addresses her with the formal you. तो अब ये गार्ड है, बोलता है अच्छा तो तुम्हें यहाँ के रूल्स और रेगुलेशन से तुम फेमिलियर हो, तुम्हें सब पता है। अब बदतमीजी पे आ गया है गार्ड। गार्ड ना ही उसको मैम बोल रहा है ना मैडम बोल रहा है, वो उसको बहुत यू यानी वो तुम पे, तुम पे, तू तड़ाक पे आ गया, इतनी बदतमीजी पे आ गया अब guard. Tao Ying detects the sarcasm in his tone but she simply nods. Sarcasm का मतलब क्या होता है? द यूज ऑफ आयरनी, की विडंबना। अब टाओ यिंग डिटेक्ट कर लेती है, यानी समझ जाती है कि ये किस टोन में मेरे से बात कर रहा है सरकास्टिकली, लेकिन फिर भी वो सिंपली नॉड कर देती है, यानी अपना सर हिला देती है कि हाँ मुझे पता है यहाँ के रूल्स एंड रेगुलेशंस क्या है मंदिर के। Well, your son is over 110 centimeters, he says with certainty. No, he isn't. Tao Ying is still smiling. अब वो गुस्से में गार्ड बोलता है कि तुम्हारा बेटा 110 Centimetre से ऊपर है, और ये चीज़ वो बहुत सर्टेनिटी से यानी बहुत श्योरिटी से बोलता है कि मैं इस चीज़ के लिए बहुत श्योर हूँ। और वो कहती है नहीं वो नहीं है, वो 110 Centimetre से छोटा है। और टाओ यिंग अभी भी कोई गुस्सा नहीं कर रही, वो नॉर्मली स्माइल कर रही है। Everybody begins to look at the mother with suspicion. अब जितनी भी भीड़ खड़ी है वो मदर यानी टाओ यिंग को बहुत सस्पिशन से देखने लगती कि बाप रे, इस माँ को क्या अपनी बच्चे की एज भी नहीं पता, या सॉरी अपने बच्चे की हाइट भी नहीं पता। He just ran past the mark. I saw it clearly. The guard is equally firm, pointing at a red line on the wall which looks like an earthworm in, inching across the road after a rainstorm. अब गार्ड जितनी कॉन्फिडेंट टाओ यिंग है उतनी इक्वली कॉन्फिडेंट जो है वो गार्ड भी है कि नहीं तुम्हारा बेटा 110 Centimetre से ऊपर है। और वो बोलता है मेरे पास में जो दीवार है उस दीवार पे एक रेड कलर का मार्क है जो इस तरीके से है, यानी स्ट्रेट नहीं है, ऐसे इस तरीके से एक मार्क है। कहता है वो अभी इस, वो अभी भाग के यहाँ से गया और मैंने देखा कि वो इस मार्क के ऊपर है, यानी 110, यानी 110 Centimetre से तुम्हारा बेटा ऊपर है, मतलब टिकट लगेगी। अब ऑथर बोलते हैं कि ये जो मार्क था वो बिल्कुल ऐसा स्ट्रेट नहीं था, अर्थवॉर्म जैसा इल्ली जैसा था, ऐसे ही ऐसी इल्ली जैसा मार्क था जो सड़क क्रॉस करता हुआ ऐसे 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 सड़क क्रॉस करता हुआ रेन स्टॉर्म यानी बारिश के बाद निकलता है, इस तरीके का इल्ली जैसा मार्क था उस दीवार पे, यानी वो एक्यूरेट मेजरमेंट नहीं था।
Mama, why are you taking so long? I thought I had lost you. Xiao Ye shouts to her affectionately. He runs towards his mother as if she was on his favorite toys. तो अब अंदर से शाउट करता वो बोलता है, मम्मा इतनी देर क्यों लगा रही हो, मुझे लगा कि मैंने आपको खो दिया, यानी आप कहीं गुम गए हो। और वो ये चीज़ शाउट करता है अफेक्शनेटली, यानी इन अ लविंग मैनर, प्यार से बोलता है। और फिर वो अंदर से बाहर वापस दौड़ता हुआ आया और अपनी मम्मा को उसने आके हग कर लिया। ऐसे हग करा जैसे कि उसने अपना कोई फेवरेट, उसे अपना कोई फेवरेट टॉय, खिलौना मिल गया। The crowd titters. अब what do you mean by titters? Give a short laugh यानी गिगल, यानी बच्चे को देख के पूरा क्राउड <laughs> इस तरीके से हंसने लगता है कि थोड़ी खिल्ली उड़ाता है टाओ यिंग की। They think here is a proof, the whole matter can be cleared up at once. और खिल्ली उड़ाते हुए टाओ यिंग की जो पूरा क्राउड है, जो पूरी भीड़ है, वो सोचते हैं कि चलो अब दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा, अब तो बच्चा भी आ गया, ये मार्क भी है दीवार पे इस तरीके सा, और अब पता चल जाएगा कि बच्चे की हाइट कितनी है, या तो गार्ड सही है कि मदर सही है। The youth is getting a little nervous. He's just doing his job. He's certain in his right. He's certain he's right. But this woman seems very confident. Perhaps that would be awful. Awful का मतलब क्या होता है? Very bad, बहुत बुरा। अब जो ये यूथ है, जो ये यंग गार्ड है, ये अब थोड़ा-थोड़ा नर्वस हो रहा है क्योंकि वो सोचता है कि यार मैं तो सिर्फ अपना जॉब कर रहा हूँ, मैं सही भी हूँ, मुझे पता है कि बच्चा 110 Centimetre के ऊपर है, यानी इस लाइन से बच्चा ऊपर था, मैंने देखा था, लेकिन इसकी माँ भी बहुत कॉन्फिडेंट दिख रही है भाई, और अगर इसकी माँ सही प्रूफ हो गई तो इतनी भीड़ के सामने ये बात बहुत ऑफुल, बहुत बुरी हो जाएगी कि गार्ड की बेइज्जती हो गई, तो ऐसा गार्ड सोचता है। टाओ यिंग रिमेन्स काम, लेकिन टाओ यिंग तो बहुत काम, बहुत सुकून में रहती है, उसको कोई, वो कोई लड़ झगड़ नहीं रही। In fact she feels a little smug, बल्कि उसको तो बहुत स्मग फील हो रहा है। स्मग यानी सेल्फ सेटिस्फाइड, आत्मसंतुष्ट है कि नहीं मैं सही हूँ, मुझे पता है मेरे बच्चे की हाइट है, हाइट 110 Centimetre से छोटी है, यानी उसकी बच्चे की हाइट 109 Centimetre है। अभी अभी मंदिर आने के लिए जिस बस में वो लोग बैठे थे उसमें उसने अपने बच्चे की हाइट नापी थी, मेजर करी थी, तो उसको पता है कि मैं सही हूँ। Her son loves excitement. This is turning into something of an event, so it is bound to delight him. अब जो बच्चा है टाओ यिंग का, जियाओ ये, उसको एक्साइटमेंट बहुत पसंद है, और ये जो इवेंट चल रहा है, इतनी भीड़ इकट्ठा हो गई है, हाइट वाइट नाप रहे हैं, ये सब उसको एक्साइटमेंट लग रही है कि अरे वाह, इन सबसे उसको खुशी मिल रही कि पता नहीं उसको लग रहा है पता नहीं क्या हो रहा है भाई यहाँ पे। Come over here, the youth commands. The crowd holds its breath. अब वो यूथ ने कमांड किया, उसको ऑर्डर दिया कि इधर आओ तुम, ताकि तुम्हारी हाइट को हम मेजर करें। और पूरी क्राउड, पूरी जो भीड़ थी उसने अपना समझो जैसे अपनी सांस से रोक ली, दिल थाम के बैठ गए कि अब देखने के लिए कि कौन सही है कि कौन गलत।
Xiao Ye looks at his mother. Tao Ying gives him a little nod. He walks over to the guard graciously, coughs a little, adjusts his jacket. In front of the gaze of the crowd, Xiao Ye is very inch the hero as he approaches the earthworm. अब जियाओ ये को जैसे ही बुलाया गार्ड ने, तो उसने अपनी माँ को ऐसे करके देखा, तो उसकी माँ ने नॉट कर दिया, ने सर हिला दिया कि हाँ हाँ जाओ, हाइट अपनी मेजर करो। वो आराम से ग्रेशियसली बहुत कॉन्फिडेंटली वॉक करते हुए जाता है, थोड़ा सा खांसता है किसी बुजुर्ग आर्मी आदमी की तरह, अपना जैकेट एडजस्ट करते हुए जाता है और पूरे क्राउड की गेज के सामने, यानी पूरे क्राउड की नज़रों के सामने जियाओ ये ऐसे जा रहा था अपनी हाइट नापने, जैसे उसको लग रहा था कि वो कोई हीरो है, इतनी भीड़ के सामने जा रहा है। और किस तरफ जाता है वॉक करते हुए हीरो की तरह? अर्थवॉर्म की तरफ। अर्थवॉर्म यानी दीवार पे वो रेड कलर की लाइन जो एक अर्थवॉर्म जैसे दिख रही थी, यानी कि जो स्ट्रेट नहीं थी, इसका मेजरमेंट सही नहीं था। Then the crowd looks and sees the worm comes to Xiao Ye's ear. अब फाइनली क्राउड ने देखा कि जियाओ ये की जियाओ ये कहाँ आ रहा है इस अर्थवॉर्म के, और उन्होंने देखा कि जो वर्म है वो जियाओ ये के ईयर पे आ रहा है, यानी कि जब वो जियाओ ये खड़ा हुआ तो जो वर्म है वो जियाओ ये के ईयर यानी कनपट्टी पे आया, यानी वो इससे ऊपर है, यानी 110 Centimetre से उसका बेटा ऊपर था। How is this possible? वो सोचती है, क्या नाम है इसका, इसकी जो टाओ यंग जो उसकी माँ है वो सोचती है कि ये पॉसिबल कैसे है, अभी अभी तो मैं बस में आई हूँ, मैंने अपने बच्चे की हाइट मेजर करी, इट वॉज 109 सेंटीमीटर्स, तो अब 110 भी नहीं, 110 से ऊपर हो गई, ऐसे कैसे पॉसिबल है? Tao Ying is by his side in two paces. अब पेसेस का मतलब क्या होता है? स्टेप्स, दो कदम, टू स्टेप्स, टू पेसेस यानी टू, दो कदम। जहाँ पे जियाओ ये खड़ा है उस दीवार के, उससे बस दो कदम दूर ही उसकी माँ खड़ी है। The flat of her hand lands heavily on the little boy's head, making a sound as crisp as a ping pong ball popping under foot. अब जैसे ही दो कदम दूर खड़ी वो अपने बच्चे से, सडनली टाओ यिंग का जो हैंड का फ्लैट है यानी हथेली है वो ऐसे जाके उसके सर पे पड़ी और इतनी तेज क्रिस्प की आवाज़ आई कि जैसा लग रहा था कोई पिंग पोंग बॉल जो है वो ज़ोर से ज़मीन पे हिट करी गई है, वैसे ठक करके उसके सर पे आवाज़ आई। तो वो उसकी माँ ने उसके सर पे ऐसे हाथ मारा। Xiao Ye stares at his mother. He is not crying. He is shocked by the pain. He has never been hit before. अब जो उसका बेटा है वो अपनी माँ को ऐसे घूर घूर के देखने लगने लगता है, वो रो नहीं रहा पर वो शॉक्ड है क्योंकि उसको एकदम से सर पे दर्द हुआ। उसने आज से पहले कभी हिट नहीं हुआ, उसके उसने कभी मार नहीं खाई, तो उसको अजीब सा लगा। The crowd draws its breath. Draws its breath का मतलब क्या है? Holds its breath. जैसी भीड़ ने देखा कि सिर्फ एक सड़ी सी हाइट के चक्कर में एक माँ ने अपने बच्चे के सर पे इतनी ज़ोर से दे मारा है, सर जैसी इतनी कमज़ोर चीज़ छोटे बच्चे की, तो क्राउड का जैसे दिल थम सा गया।
Punishing a child is one thing, hitting him on the head is totally unacceptable. तो क्राउड भीड़ सोचता है कि ठीक है आपका बच्चा गलती कर रहा है, आप उसको पनिश कर रहे हो, वो ठीक है, वो एक बात है, लेकिन आप अपने बच्चे को हिट कर रहे हो वो भी सर पे, जो कि इतना कमज़ोर हिस्सा होता है, उसमें सारी नसें होती हैं यहाँ पे, ये बिल्कुल अनएक्सेप्टेबल है, ये एक्सेप्ट नहीं करा जाएगा कि अपने बच्चे के साथ तुम ऐसा ट्रीट कर रही हो। What a way for a mother to behave. So what if you have to buy another ticket? This is a disgrace. Hitting a child to cover up your own mistake. तो भीड़ में से कोई एक इंसान बोलता है कि कैसी माँ हो तुम, ये कोई बिहेव करने का कोई तरीका है? तो क्या हुआ अगर तुम्हें एक और टिकट खरीदने पड़ेगी? ये कितनी डिसग्रेस की, कितनी शेम, कितनी शर्म की बात है कि अपनी खुद की गलती को कवर करने के लिए और एक टिकट ना खरीदना पड़े, उसके लिए तुम अपने बच्चे को हिट कर रही हो। She can't be his natural mother. फिर भीड़ में से दूसरा व्यक्ति बोलता है अरे भाई ये तो उसकी असली माँ हो ही नहीं सकती, ऐसे मार रही है अपने बच्चे को। Everybody has an opinion. हर इंसान टाओ यिंग के बारे में अलग अलग बुरी बुरी बातें बोलने लगता है। Tao Ying is feeling feeling a little agitated now. Agitated का मतलब क्या है? फीलिंग नर्वस। अब भीड़ की इतनी बातें सुनकर टाओ यिंग को सडनली नर्वसनेस फील होने लगी उसको। She had not meant to hit Xiao Ye. She meant to smooth down his hair. But she realizes that even if Xiao Ye were bald at this instant, he would still be towering above the worm on the wall. तो टाओ यिंग सोचती है कि मेरा मतलब ये नहीं था कि मैं अपने बच्चे को सर पे इतनी ज़ोर से हिट करूं, वो तो उसके बाल इतने रफ है, खड़े रहते हैं और मेरी बार बार आदत है उसके बालों को नीचे करने की, तो बस आउट ऑफ हैबिट मैंने उसके बाल को ऐसे नीचे किया। लेकिन फिर वो सोचती है कि अगर इस मोमेंट पर अगर मेरा बच्चा बाल्ड यानी टकला भी होता तो भी वो इस वर्म यानी वो इस रेड लाइन के ऊपर ही होता। उसने सिर्फ इसलिए बाल नीचे करे होंगे कि हो सकता है बाल इतने ऊपर हैं तो हाइट बड़ी हुई दिख रही है, लेकिन जब उसने नीचे करे और रियलाइज़ किया कि इस मोमेंट पे अगर मेरा बच्चा टकला भी होता यानी बाल्ड, तो भी वो इस अर्थवॉर्म वाली लाइन के ऊपर आता यानी उसकी हाइट बड़ी ही होती। Xiao Ye don't stand on tiptoe, Tao Ying's voice is severe. Severe का मतलब सीरियस। अब उसकी माँ थोड़ी और सीरियस आवाज़ में बोलती है कि जियाओ ये टिप टो यानी अपने पैरों की उंगलियों पे ऐसे करके मत खड़े हो। Mama I am not. Xiao Ye begins to cry. वो बोलता है माँ नहीं, मैं अपने पैरों के जो अंगूठे होते हैं उन पे नहीं खड़ा हूँ, टोस पे नहीं खड़ा हूँ। और वो बेचारा बच्चा रोने लगता है क्योंकि उसकी कोई गलती नहीं है। It's true he isn't. अब हमारे जो राइटर हैं चैप्टर के वो भी बोलते हैं हाँ ये बात सही है, वो कोई अपने पैरों के उंगलियों पे नहीं खड़ा था, वो तो नॉर्मल स्ट्रेट खड़ा था। The worm crawl somewhere next to his brow. Brow का मतलब क्या होता है? आपकी आईब्राउ। तो जो वर्म है यानी कि वो जो रेड लाइन है वो समहाउ उसके ब्राउ पे आ रही थी, यानी इतना पोर्शन अभी भी उसके ऊपर था, यानी कि उसका बच्चा 110 Centimetre के ऊपर था।
The guard stretches himself lazily. His vision is sharp. He has caught quite a few people who had tried to get through without paying. अब जो गार्ड है वो अपने आप को स्ट्रेच कर रहा है लेजिली, यानी इस तरीके से, यानी कि अब कहीं ना कहीं उसको मज़ा आ रहा है कि वो जीत जीत गया और पूरे भीड़ के सामने उसकी थोड़ी सी you know respect बढ़ गई। ऑल्सो उसका दूसरे लोग सोचते हैं कि जो गार्ड है इसका विजन यानी इसकी जो नज़र है बहुत शार्प नज़र है। उसने मतलब जो दूसरे लोग कोशिश कर रहे होंगे कि हम बिना टिकट के मंदिर के अंदर घुस जाएं, वो कहीं ना कहीं डर गए कि अरे नहीं भाई गार्ड बहुत तेज़ है, हमें पकड़ लेगा कि अगर हम बिना पे करे बिना टिकट लिए अगर हम अंदर जाएंगे तो। Go get a ticket, he screams at Tao Ying. अब गार्ड बहुत ज़्यादा बदतमीज़ कर रहा है, उसने चिल्लाया टाओ यिंग के ऊपर, वो कहता है जाओ जाकर एक अपनी टिकट लेकर आओ। All pretence of courtesy has now has has by now been eaten up by the worm. अब प्रिटेंस का मतलब क्या होता है? एक्टिंग। जब आप कोई चीज़ प्रिटेंड करते हो, कुछ एक्टिंग करते हो, या कुछ जो आप हो वो नहीं दिखा के कुछ और प्रिटेंड करते हो, कुछ और दिखाते हो, that is pretence. और कर्टसी यानी बीइंग पोलाइट, जब आप बहुत पोलाइट बहुत प्यार से किसी से बात करते हो। तो जब चिल्लाया गार्ड ने टाओ यिंग के ऊपर, तो टाओ यिंग सोचती कि अब तक जितना मैं धैर्य से पोलाइटली जो भी प्रिटेंड करी थी, मुझे गुस्सा आ रहा था, फिर भी अपने बच्चे की वजह से मैं चुपचाप इस आदमी से अच्छे से बात कर रही थी, वो सब अब समझो इस वर्म ने खा लिया। यानी वो सब मेरा वर्म यानी कि जो वो जो लाइन थी दीवार पे, समझो इस एक लाइन की वजह से, इस वर्म की वजह से मेरा पूरा आत्मसम्मान आज गिर गया। ये इंसान दो, दो रुपए का जो ये लड़का है, गार्ड है, ये मेरे ऊपर चिल्ला रहा है। But my son is less than one meter ten. Tao Ying insists even though she realizes she stands alone. अब पूरी भीड़ ने देख लिया, गार्ड ने देख लिया कि वो 110 Centimetre के ऊपर है, फिर भी वो बोलती है कि नहीं भाई मेरा बेटा जो है वो 110 Centimetre के नीचे है। भले वो बिल्कुल अलग खड़ी है, उसको कोई सपोर्ट नहीं करा, पर फिर भी वो इसी बात पे बार बार इंसिस्ट कर रही है, बार बार जोर डाल रही है। Everyone who tries to escape paying always says the same thing. Do you think these people are going to believe you or are they going to believe me? अब गार्ड बोलता है कि जो भी यहाँ पे बिना टिकट के अंदर घुसने की कोशिश करता है, बिना पैसे दिए, वो सेम यही चीज़ बोलता है जैसी आज तुम बोल रही हो। और तुम्हें क्या लगता है कि जितनी भीड़ खड़ी है वो आज तुम्हें तुम्हारी बात का बिलीव करेंगे कि मेरी बात का बिलीव करेंगे? सबने अपनी आंखों से देखा है तुम्हारे बेटे की height. This is a universally accepted measurement. The international standard ruler is in Paris, made of pure platinum. Do you know that? अब गार्ड और खिल्ली उड़ाता है, मजाक उड़ाता है टाओ यिंग का और कहता है कि ये जो लाइन यहाँ तुम देख रही हो ये इंटरनेशनली यानी पूरे विश्व में इसको एक्सेप्ट करा है मेजरमेंट को कि ये 110 Centimetre है। और जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड रूलर है, जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड रूलर जो स्केल है वो पेरिस में है और वो बिल्कुल प्योर प्लेटिनम यानी प्योर वाइट गोल्ड का बना हुआ है। अगर क्या तुम्हें ये बात पता है? तो वो इसको ये बोलना चाहते हैं कि जाओ जाके पेरिस से इंटरनेशनल स्टैंडर्ड रूलर लेकर आओ और वो जो कि प्योर प्लेटिनम का है उससे जाके नाप लो अपने बेटे की हाइट। तो इस तरीके से वो मॉक करता है यानी खिल्ली उड़ाता है टिया टाओ यिंग की।
Tao is flummoxed. All she knows is that to make a dress, she needs 2 meters 80 centimeters. She does not know where the international ruler is kept. अब बेचारी टाओ इतनी सब बातें सुन के फ्लमॉक्स्ड हो गई, यानी बहुत कंफ्यूज्ड हो गई। उसे सिर्फ इतना पता है, उसकी जो नॉलेज है मीटर Centimetre को लेके वो एक ड्रेस तक, तक सीमित है। उसे सिर्फ इतना पता है कि अगर उसको अपनी एक ड्रेस स्टिच करवानी तो उसको दो मीटर और एट्टी Centimetre कपड़ा लगेगा। उसे ये सब कुछ नहीं पता कि इंटरनेशनल स्टैंडर्ड रूलर कहाँ है और कहाँ रखा हुआ है। She is only astonished at the power of the Buddha which can make her son grow several centimeters within minutes. वो तो सिर्फ इस चीज़ को सोच के एस्टोनिश यानी भौचक्की हो गई है कि जब मैं बस से आई तो मेरा बेटा बस में एक सौ नौ Centimetre था, सडनली अब वो एक सौ दस Centimetre के ऊपर हो गया। तो वो सोचती है कि भैया ये बुद्धा की पावर, ये बुद्ध भगवान की पावर क्या है, आज हम बुद्धा के मंदिर में खड़े हुए हैं, ऐसी कौन सी पावर है जो मेरा बेटा कुछ ही मिनट्स में बस से यहाँ तक आने में उसकी हाइट बढ़ गई। तो वो ये सब सिर्फ कंफ्यूजन में सोचती है। But we were on the bus just now and we and he wasn't as tall. तो टाओ यिंग गार्ड से बोलती कि हम अभी भी बस से हैं और वो अभी अब तक इतना लंबा नहीं था, वो एक सौ दस Centimetre ही था। No doubt when he was born he wasn't as tall either. The youth sneers, chilling the air. Sneers का मतलब क्या होता है? टू टॉन्ट समवन. अब वो जो यूथ है वो टॉन्ट करता है टाओ यिंग को और बोलता है हाँ ठीक है ना, एक सौ दस Centimetre का बेटा तुम्हारा तब भी नहीं था जब पैदा हुआ था, तो बढ़ेगा तो सही ना। तो वो मजाक उड़ाता है, चिलिंग द एयर, यानी अब वो पब्लिक के सामने जीत गया है तो इसलिए वो चिल कर रहा है। Standing in the middle of the jeering crowd, Tao Ying's face has turned as white as her ticket. Jeering का मतलब क्या होता है? To speak loudly while mocking someone. अब जो पूरा क्राउड है वो ज़ोर ज़ोर से बात कर रहे हैं और मॉक कर रहे हैं टाओ यिंग को, यानी उसकी खिल्ली उड़ा रहे हैं। तो वो एकदम भीड़ के बीच में खड़ी हुई है और वो उसका चेहरा बिल्कुल सफ़ेद हो गया है शर्मिंदगी से, उतना सफ़ेद जितना कि उसकी वाइट टिकट थी। Mama, what is happening? Xiao Ye come away from the earthworm to hold his mother's frozen hand with his own little warm one. अब जियाओ ये जो कि उस स्केल पे खड़ा हुआ है वहाँ से भगते हुए आता है, अपनी माँ का, अ, ठंडा हाथ पकड़ लेता है, फ्रोजन हैंड जो शर्म से बिल्कुल ठंडा हो चुका है, और पूछता है कि मामा क्या हो गया। और उसके खुद के हाथ छोटे-छोटे नन्ही हथेलियों से अपने माँ के हाथ को पकड़ता है और पूछता है कि माँ क्या हो गया। It's nothing, mama has forgotten to buy a ticket for you. Tao Ying can barely speak. अब टाओ यिंग के मुंह में शब्द नहीं थे, वो बोल तक नहीं पा रही थी, लेकिन फिर भी वो अपने बेटे से प्यार से बोलती है कि कुछ नहीं बेटा, मैं बस मम्मा सिर्फ आपके लिए टिकट खरीदना भूल गई थी।
Forgotten? That's a nice way of putting it. Why don't you forget you have a son as well? The youth will not forgive her calm confidence of a moment ago. अब जैसी ये बात टाओ यिंग ने अपने बेटे से बोली कि मम्मा आपके लिए टिकट खरीदना भूल गई। अब टाओ यिंग बात भी नहीं कर रही गार्ड से, फिर भी गार्ड बीच में उचका और बोलता है भूल गई, ये अच्छा तरीका है अपनी गलती छुपाने का। तुम तो अब ये भी भूल जाओ कि तुम्हारा कोई बेटा भी है, हर चीज़ भूलती हो तुम। यूथ ऐसा लग रहा था कि बिल्कुल टाओ यिंग को नहीं बख्शेगा, क्योंकि कुछ मिनटों पहले वो बहुत ही काम खड़ी हुई थी, बिल्कुल कॉन्फिडेंट थी। तो अब यूथ उसको नहीं बख्शेगा क्योंकि वो समहाउ जीत गए। What more do you want? Tao Ying's temper rises. अब इतनी फालतू की बकवास कर रहा है यूथ, तो टाओ यिंग पूछती है अपना गुस्सा बढ़ाते हुए, कहती है आखिर क्या और चाहिए तुम्हें? In front of her child she must preserve her dignity. Dignity का मतलब रिस्पेक्ट। अब क्योंकि टाओ यिंग के बच्चे के सामने ही, उसके खुद के बच्चे के सामने एक दो रुपए का गार्ड उसकी बेइज्जती कर रहा था, इसलिए अब उसने अपनी आवाज़ बढ़ाई और बोलता है, बोलती है कि और क्या चाहिए तुम्हें भाई, मैं तो तुमसे बात भी नहीं करी, please keep your mouth shut. You have a nerve. This is not to do with what I want. Clearly, you must apologize. God knows how you had managed to get hold of a complimentary ticket in the first place. To get in free is not enough. Now you want to sneak it in an extra person. तो वो बोलता है guard, you have a nerve, यानी अब मैंने तुम्हारी कमजोरी पकड़ ली। वो कहता है कि ये सिर्फ this is not to do with what I want, कि सिर्फ इतना ही बात पूरी नहीं हुई है अभी मेरी, क्लियरली मैं ये चाहता हूँ कि तुम मुझसे अपोलोजाइज करो, यानी तुम मुझसे माफ़ी मांगो। भगवान जाने तुम्हें कहाँ से ये कॉम्प्लीमेंट्री टिकट यानी फ्री में ये एक टिकट मिल गई पहली चीज़, और उसके बाद अब अभी भी तुम्हें शांति नहीं मिली, अब तुम चाहती हो कि तुम स्नीक करो, यानी चुपचाप मंदिर में घुसो एक एक्स्ट्रा पर्सन के साथ, यानी बच्चे की टिकट बिना खरीदे तुम अंदर जाओ, एक तो फ्री में मिल गई और दूसरी तुम्हें चुपचाप ले जानी है, तो तुम मुझसे माफ़ी मांगो। Have you no shame? Don't think you can get away with this. Go. Go get a ticket, a valid ticket. तो गार्ड कहता है कि तुम्हें तो कोई शर्म ही नहीं है। टाओ यिंग से कहता है जाओ जाकर अभी एक अपने लिए वैलिड टिकट लेकर आओ, एक और बच्चे की तो है, एक अपनी भी टिकट लेकर आओ। The youth is now leaning on the wall facing the crowd as if he is pronouncing an edict from on high. Edict का मतलब कोई कमांड या कोई ऑर्डर। अब यूथ आराम से क्राउड को फेस करता हुआ आराम से दीवार पे लीन करके यानी टिक के खड़ा हुआ है और इतनी तेज तेज हाई यानी बहुत तेज आवाज में बोल रहा है और ऐसे बोल रहा है जैसे कोई कमांड कोई ऑर्डर दे रहा हो टाओ यिंग को कि जाओ जाके एक सही टिकट खरीद के आओ। Tao Ying's hands are trembling like the strings on a pipa. अब पीपा क्या होता है? एक तरीके का ऐसा म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होता है जिसको इस तरीके से बजाया जाता है। अब ये सब इतनी बदतमीजी देख के टाओ यिंग के जो हाथ हैं वो ट्रेम्बल करने लगते हैं, यानी शेक करने लगते हैं, जैसे कि जब कोई पीपा बजा रहा हो वैसे। What should she do?
Should she argue with him? She's not afraid of a good fight, but she doesn't want her child to be witness to such a scene. For the sake of Xiao Ye, she will swallow her pride. अब वो सोचती कि वो क्या करे। ऑथर राइटर बोलते कि यार वो क्या करे, क्या वो उससे आर्ग्यू करे, बहस करे उस गार्ड से। वो डरती नहीं है एक अच्छे मुंह तोड़ जवाब देने के लिए उस गार्ड को या उससे लड़ाई के लिए डरती नहीं, बट वो नहीं चाहती कि उसका बेचा, बेटा इस तरीके का कोई सीन देखे, गलत बातों का उस पर कुछ असर पड़े। लेकिन सिर्फ अपने बेटे जियाओ ये के सेक, उसकी खातिर वो अपनी प्राइड को स्वॉलो कर जाएगी, यानी कि वो अपना ये अपमान सहन कर लेगी कि ठीक है। Mama is going to buy a ticket, you wait here, don't run off. Tao Ying tries to smile. अब माँ अपने बेटे से बोलती कि मम्मा तुम्हारे लिए बेटा टिकट खरीदने जा रही है, तो मेरा यहीं वेट करना, कहीं पे दौड़ना भागना नहीं। अब टाओ यिंग भले एक छोटा बच्चा, बट समझ तो आ रहा है कि मेरी माँ की बेइज्जती हो रही है। वो ऐसे नकली में स्माइल करने की कोशिश करता है कि हाँ मैं खड़ा रहूँगा। This outing is such a rare occasion. Whatever happens, she mustn't spoil the mood. She is determined to make everything all right. अब वो सोचती है कि ये जो आउटिंग के लिए आज मैं अपने बच्चे को पहली बार घुमाने आई हूँ, ये कितनी रेयर है, यानी कितनी मुश्किल से मुझे छुट्टी मिली, कितनी मुश्किल से एक टिकट मुझे फ्री मिली है, और मैं किसी भी कंडीशन में अपना और अपने बच्चे का मूड स्पॉइल नहीं करूँगी। वो बहुत डिटर्मिन्ड है, बहुत दृढ़ निश्चित है कि वो सब कुछ जल्दी से ठीक कर देगी अपने बेटे की मुंह पे, चेहरे पे खुशी लाने के लिए। Mama, did you really not buy a ticket? Xiao Ye looks at her, full of surprise and bewilderment. The expression on her child's face frightens her. अब बेटा अपनी माँ से पूछता है कि माँ, अब बेटा अपनी माँ से पूछता है कि माँ, क्या सच में आपने टिकट नहीं खरीदी? सच में क्या आप टिकट खरीदना भूल गए? अब जो बेटा है जियाओ ये, वो बहुत सरप्राइज वाले चेहरे से और बिविल्डरमेंट यानी बिल्कुल अ फीलिंग ऑफ बीइंग कंफ्यूजन से अपनी माँ की तरफ देखता है कि क्या सच में आपने टिकट नहीं खरीदी। और ये जो एक्सप्रेशन था उसके बच्चे के चेहरे पे कि वो ये जानना चाह रहा है कि क्या माँ सच में तुम्हारी गलती थी कि तुमने टिकट नहीं खरीदी, इस वजह से तुम्हारी बेइज्जती हुई। ये जो एक्सप्रेशन अपने बच्चे के चेहरे पे वो देख रही थी, उससे उसको डर लग रहा था, यानी उसके मन में ऐसा फील आ रहा था कि मतलब मेरे बच्चे को ये लगा कि मेरी गलती है, जबकि टाओ यिंग की गलती नहीं थी। हाँ, एक टिकट उसको फ्री मिली थी, दूसरी टिकट उसने इसलिए नहीं खरीदी थी क्योंकि उसका बच्चा 110 Centimetre से छोटा था, गलती नहीं थी उसकी। क्या कंफ्यूजन हो गया, क्या मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई वहाँ पे, वो एक्सप्रेशन जो था बच्चे के चेहरे पे, उससे टाओ यिंग को एकदम डर लगा। She cannot buy this ticket today. If she went ahead, she wouldn't never be able to explain herself to her son. वो सोचती नहीं, आज मैं ये दूसरा टिकट खरीदने नहीं जाऊंगी, क्योंकि अगर आज मैं आगे चली गई दूसरा टिकट खरीदने के लिए तो शायद मैं अपने बच्चे को कभी नहीं समझा पाऊंगी कि बेटा मेरी गलती नहीं थी, मैं अपने बच्चे की नज़रों में गलत साबित हो जाऊंगी।
Let's go. She gives Xiao Ye a yank. Thankfully the child has strong bones or his arm might have fallen off. Yank का मतलब क्या होता है? Pull someone with a strong jerk. जब आप किसी को एकदम किसी की बाह, किसी के आर्म से पकड़ते हुए खींच के ले जाते हो कि अरे चलो यार ऐसा। तो उसने बोला, उसने सोचा कि नहीं मैं टिकट नहीं खरीदूंगी, उसने अपने बेटे को यांक किया, यानी कि हाथ से पकड़ के खींचती हुई ले गई, बोलती है चलो लेट्स गो। और थैंकफुली बच्चे की जो बोन्स थी काफ़ी स्ट्रॉन्ग थी, क्योंकि उसकी माँ उसको अच्छा खा-, खिलाना पिलाना करती थी, नहीं तो अगर कोई और बच्चा होता तो उसका तो आर्म, उसकी तो बाहाँ बाहर ही निकल के आ जाती। अब ये उसने ऐसा क्यों किया? क्योंकि कहीं ना कहीं अंदर से टाओ यिंग बहुत फ्रस्ट्रेटेड है। Let's go and play in the park. Tao Ying wants her son to be happy, but the little boy has fallen silent, sullen. Xiao Ye has suddenly grown up. Sullen का मतलब क्या होता है? बैड टेम्पर्ड, यानी एकदम अंदर ही अंदर गुस्सा आना। तो वो अपने बेटे को बोलती है चलो बेटा हम, हम लोग चल के यहीं मंदिर के बाहर जो पार्क है वहाँ खेलते हैं। अब टाओ यिंग चाहती है कि उसका बच्चा बहुत खुश रहे, हैप्पी रहे, लेकिन वो जो छोटा बच्चा है वो एकदम साइलेंट हो गया, शांत हो गया, क्योंकि अभी थोड़ी देर पहले वो इतना एक्साइटेड था, मंदिर के अंदर भी चले गया था, लेकिन जाके वापस बाहर आ गया, वो अंदर ही अंदर एकदम शांत हो गया, उसको गुस्सा आने लगा। शायद कहीं ना कहीं ऐसा लगा कि बच्चा ग्रोन अप, बड़ा हो गया, कि उसको सिचुएशन समझ आने लगी कि एक्चुअली हो क्या रहा है। गुस्सा आ रहा था उसको, यानी उसको अब वो बच्चा नहीं, उसमें कहीं ना कहीं वो मैच्योरिटी आ रही थी कि समझ आ रहा था कि हो क्या रहा है। As they walk past an ice cream seller, Xiao Ye says, Mama, give me money. अब जैसे एक वहाँ पे आइसक्रीम बेचने वाला भैया खड़ा था, ये माँ बेटे वहाँ से निकलते हैं और वो अपने मम्मी से बोलता है कि मम्मा गिव मी मनी, कि मुझे कुछ पैसे दे दो। Taking the money, Xiao Ye runs towards an old woman behind the stall and says to her, please measure me. अब जैसे ही उसकी माँ ने उसको आइसक्रीम के लिए पैसे दिए, जियाओ ये भागता नहीं है उसके पीछे, मतलब आइसक्रीम सेलर के पास आइसक्रीम खरीदने नहीं जाता, बल्कि उसी के पीछे एक बूढ़ी औरत बैठी हुई रहती है स्टॉल, आइसक्रीम स्टॉल के पीछे, और उस बूढ़ी औरत से बच्चा बोलता है प्लीज़ मेजर मी, कि मुझे नापो, यानी मेरी हाइट को नापो। It is only then that Tao Ying notices the old lady sitting next to a pair of scales for measuring weight and height. और उसी मोमेंट में जो माँ है टाओ यिंग, वो ये नोटिस करती है कि वो जो ओल्ड वुमन है उसके पास सब वो मशीन और इक्विपमेंट पड़ी हुई है जिससे लोगों का वेट, वज़न, हाइट यानी लंबाई नापी जा सके। इसीलिए उसके बेटे ने ये चीज़ नोटिस करी और उसको बोला जाके कि तुम मेरी वेट और मेरे हाइट को जो मेन है उसको मेजर करो। The old woman extends with difficulty the measuring pole, pulling it out centimetre by centimetre. क्योंकि वो ओल्ड वुमन है, बूढ़ी औरत है, उसने बड़ी मुश्किल से, डिफ़िकल्टी से जो मेजरिंग पोल था, यानी जो इतना बड़ा ऐसे पोल था मेजर करने वाला, जिसमें ऐसे स्केल्स बने हुए थे इस तरीके से, उसको उस पर खड़ा किया इस तरीके से, बॉय को, इस तरीके से बॉय को खड़ा किया और एक एक Centimetre पर Centimetre उसका मेजर किया कि आखिर उसकी हाइट है कितनी।
She strains to make out the numbers 1 meter 11. Strains यानी to make a great effort, जब आप बहुत मेहनत मशक्क़त करते हो, तो क्योंकि वो बहुत बूढ़ी औरत थी, उसने बहुत मेहनत मशक्क़त कर, मशक्क़त करके फाइनली हाइट मेजर करी बच्चे की, जो कि थी 1 मीटर 11, यानी 10 Centimetre और एक ऊपर, यानी 111 Centimetre की हाइट बताई। किसने? उस ओल्ड वुमन ने। Tao Ying begins to wonder if she has encountered a ghost or is her son being to resemble a shoot of bamboo growing every time you look at him. अब शूट ऑफ बैम्बू क्या होता है? जो बैम्बू, जो बांस की लकड़ियाँ होती हैं लंबी लंबी, इनकी ये बहुत जल्दी जल्दी ग्रो होती है। ओके, अब टाओ यिंग ने जब देखा कि बच्चा 111 Centimetre का हो गया, तो वो सोचती क्या, क्या मैं कोई घोस्ट या किसी भूत से मिल गई हूँ क्या मैं, और या फिर ऐसा लग रहा है कि मतलब मेरा बेटा कोई शूट ऑफ बैम्बू की तरह हो गया जो हर एक सेकंड जिसकी हाइट बढ़ रही है। तो हर बार जब मैं अपने बच्चे को देखती हूँ उसकी हाइट बढ़ी हुई रहती है, तो बहुत शौक हो जाती है बेचारी ये सब देख के। Something moist begins to glisten in Xiao Ye's eyes. अब जैसे ही जियाओ ये ने सुना कि मैं तो 111 Centimetre का हूँ, यानी वो जो गार्ड था वो सही कह रहा था कि मेरी हाइट बढ़ी हुई है, मेरी माँ फालतू में बहस कर रही थी उससे। ये सब सुन के जो जियाओ ये की आंखें थी वो मॉइस्ट हो गई, यानी गीली हो गई। ग्लिसन यानी शाइन, यानी गीली गीली हो गई, यानी आंसू आ गए उसकी आंखों में और उसकी आंखें चमकने लगी। Leaving his mother behind and without a backward glance, he starts to run away. He trips. अब अपनी माँ को वहीं छोड़ के वो भागना चालू करता है जियाओ ये, और सडनली किसी चीज़ में आके ट्रिप हो जाता है, यानी फंस जाता है, उलझ के गिर जाता है, falls down. One moment he is in the air taking flight like a bird, another and he has dropped to the ground with a heavy thud. Thud यानी जब धड़ाम से जब आप ज़मीन पे गिरते हो, thump by falling on the ground. तो जैसे ही वो किसी चीज़ में उलझ के गिरता है वो एकदम हवा में उड़ता है एक बर्ड की तरह, फिर धड़ाम से आके ज़मीन पे आके वो गिरा। Tao Ying rushes over to lend a hand, but just as she is about to reach him, Xiao Ye has picked himself up and is off again. Lend मतलब टू गिव, कोई गिर गया तो किसी को हाथ देना, वो चीज़। तो उसकी माँ भगती हुई अपने बच्चे के पास जाती है, उसको हाथ देती है। जब तक वो उसको हाथ दे उठाने के लिए, तब तक उससे पहले ही, उससे पहले से मतलब जब तक पहुँचे उसकी माँ, उससे पहले उसने अपने आप को खड़ा किया और वहाँ से फिर भाग गया। Tao Ying stops in her tracks. If she give, gives chase, Xiao Ye will only keep falling. अब टाओ यिंग जिस ट्रैक, जिस रास्ते पे भाग रही थी अपने बच्चे के पीछे, वहीं रुक गई, क्योंकि वो समझ गई कि अगर मैं इसके पीछे भागती रहूंगी तो ये बार-बार मुझसे दूर भागेगा और भागने की वजह से गिरेगा, इसलिए वो रुक गई। वो बार-बार अपने बच्चे को पकड़ने के लिए नहीं गई, वहीं रुक गई।
Watching her son's vanishing, vanishing silhouette, her heart begins to break. Xiao Ye, aren't, aren't you going to look back at your mother? अब सिल्हूट क्या होता है? अ डार्क आउटलाइन। अगर आप इस तरीके के इमेजेस को देखो तो इसमें आपको इंसान नहीं दिख रहा, सिर्फ डार्क आउटलाइन पैच दिख रहा है इंसान के शेप का। यस, तो वो अपने बच्चे को इस तरीके से देखती कि बार बार वो यहाँ गिर रहा है, फिर उठ के उधर गिर रहा है, उधर आ रहा है, मतलब बच्चा बार बार इधर उधर हो रहा है, सिर्फ बच्चा नहीं दिख रहा, वो सिर्फ भगता हुआ दिख रहा है कि उस उठ के भगा, बस उठ के बस भगा। इस तरीके का एक पैच अपने बच्चे का बार बार वो देख रही है वो। तो उसका बेचारी का दिल टूट गया अपने बच्चे को देख के, और वो बोलती है जियाओ ये क्या तुम एक बार भी रुकोगे नहीं और पीछे मुड़ के अपनी मम्मा को नहीं देखोगे, क्या हो गया बेटा, ऐसा वो पूछती है। Xiao Ye runs for a long time and eventually comes to a halt. Xiao रे बहुत, अ, जियाओ ये जो है बहुत दूर तक भागता है, भागता है, भागता है और फिर एक पॉइंट पे आके हॉल्ट हो जाता है, यानी स्टॉप हो जाता है, रुक जाता है। He throws a quick glance backwards to find his mother, but the moment he can see her, he takes off once more. फिर वो एक भागते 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 रुक जाता है, एक पॉइंट पे पीछे मुड़ता है और जैसे ही देखता है कि उसकी मदर आ रही है, वो फिर मुड़ता है और फिर भागना स्टार्ट कर देता है। समहाउ ये शायद ये इसलिए कर रहा है, उसको गुस्सा आ रहा है अंदर से, या उसको लग रहा है कि मेरी माँ की गलती है, क्या मन में है उसके किसी को नहीं पता। Tao Ying finds the whole incident incomprehensible. Incomprehensible मतलब नॉट एबल टू अंडरस्टैंड. अभी जो भी इंसिडेंट, जो भी घटना यहाँ हो रही थी, वो बच्चा उठ रहा है, भाग रहा है, अपनी माँ से दूर भाग रहा है, ये पूरी चीज़ टाओ यिंग समझ ही नहीं पा रही थी कि वो ऐसा कर क्यों रहा है। She wanders back to the old woman and asks politely, Excuse me, the scales you have. वो घूमती हुई वापस से उस ओल्ड वुमन, बूढ़ी औरत के पास जाती है जिसने वेट, जिसने इसकी हाइट मेजर करी, और बोलती है बहुत प्यार से, पोलाइटली बोलती है कि एक्सक्यूज़ मी, जो स्केल्स आपके पास हैं, अभी वो इतना बोलती ही है कि ओल्ड वुमन ने बीच में बोलना स्टार्ट कर दिया। क्या बोला? My scales are here to make you happy, don't you want your son to grow tall? वो कहती है ओल्ड वुमन कि जो मेरे स्केल्स, जो मेरी मशीनें रखी हैं हाइट नापने की, ये तुम्हें खुश करने के लिए, तुम, तुम्हें या तुम्हारे जैसे जो भी कस्टमर आ रहे हैं, जो भी ग्राहक आ रहे हैं, उनको खुश करने के लिए है। क्या तुम्हें खुशी नहीं हो रही अपने बच्चे को टॉल यानी लंबा होते हुए देखने के लिए, हाइट बढ़ते हुए देखते हुए तुम्हें खुशी नहीं हो रही? Every mother wants her son to shoot up, but don't forget when he is tall that means you will be old. तो ओल्ड वुमन कहती है कि हर माँ अपने बच्चे को शूट अप होते हुए यानी ग्रो करते हुए, बड़ा होते हुए देखते हुए बहुत खुश होती है, लेकिन ये मत भूलो कि अगर बच्चे की हाइट लंबी हो रही है, बच्चे का कद लंबा हो रहा है, इसका मतलब ये है कि तुम्हारी उम्र घट रही है, यानी कि, यानी कि तुम्हारी उम्र कम हो रही है, तुम बूढ़े हो रहे हो। बच्चा अगर बड़ा हो रहा है यानी आप बूढ़े हो रहे हो। Mine are flattering scales, the old woman explains kindly, but Tao Ying remains baffled.
फ्लैटरिंग का मतलब क्या होता है? प्रेजिंग समवन, जब आप किसी की तारीफ करते हो, चापलूसी करते हो। और बाफल्ड का मतलब क्या होता है? कंफ्यूज, जब आप एक, आपको कुछ समझ नहीं आता। तो वो वुमन बोलती है कि जो मेरे स्केल्स हैं, जो मेरी मेजर करने वाले जो पोल्स वगैरह हैं सब, ये फ्लैटरिंग स्केल्स हैं, यानी चापलूसी करने वाले स्केल हैं, लोगों को चापलूसी करने वाले स्केल हैं। ये सब बहुत प्यार से बूढ़ी औरत समझाती है टाओ यिंग को। अब टाओ यिंग बोलती है चापलूसी करने वाले स्केल क्या होते हैं भाई, उसको कुछ समझ नहीं आता, वो वहीं खड़ी होके बाफल्ड रहती है ना, बिल्कुल कंफ्यूज्ड सिचुएशन पे रहती है, उसको कुछ समझ में नहीं आता। So here we come to the end of part one, sorry part number 2। अब क्या कंफ्यूजिंग स्केल्स होते हैं वो होते हैं वो सब आपको पार्ट नंबर 3 में पता चलेगा, जो कि लास्ट एक्सप्लेनेटरी पार्ट है इस चैप्टर का। आप चाहें तो हमारे वीडियोस यूट्यूब पर भी देख सकते हैं, वहाँ ना मिले तो वेबसाइट पे जाइए which is magnet brains dot com. जैसे आप वेबसाइट पे जाएंगे इस तरीके का एक पेज आएगा। फॉर एग्जाम्पल आपको class 12th की वीडियोस देखनी है तो इस पर क्लिक करिए। जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने लिस्ट ऑफ टीचर्स आ जाएंगे। यहाँ पे, यहाँ पे class 12th english kaleidoscope का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करिए। जैसे ही आप क्लिक करेंगे मेरे kaleidoscope के सारे वीडियो लेक्चर्स की जो लिस्ट है इस तरीके से आपके सामने आ जाएगी। फॉर एग्जाम्पल आपको ये वाला चैप्टर की वीडियो देखनी है तो आप इस पर क्लिक करिए। जैसे ही आप क्लिक करेंगे मेरा वीडियो आपके सामने प्ले होना स्टार्ट हो जाएगा। And do not forget to like, subscribe and share our YouTube channel, क्योंकि Magnet Brains free of cost quality education आपके घर तक पहुंचा रहा है। तब तक के लिए bye bye and take care.